Uttar Pradesh के बहराइच जिले में भेड़ियों का आतंक देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से कई बच्चों को अपनी जान गंवानी पड़ी है। इसी आतंक को देखते हुए Uttar Pradesh की सरकार ने Operation Bhediya की भी शुरुआत की है। तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आखिर ये ऑपरेशन है क्या, Operation Bhediya के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, जो भेड़िए का आतंक हुआ है उसके पीछे क्या संभावित कारण हो सकते हैं, और भेड़ियों के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर हम बात करेंगे। इसके अलावा इस तरह के जो ऐतिहासिक इवेंट्स रहे हैं उन पर भी नजर डालेंगे। मेरा नाम है अक्षय और आपका स्वागत है drishti ias channel की इस नए वीडियो में। इसी नोट के साथ वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले वीडियो की रूपरेखा को एक बार समझ लिया जाए। तो वीडियो में जो है सबसे पहले हम न्यूज़ यानी कि खबर पे बात करेंगे। खबर के बाद हम Operation Bhediya से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, फिर इस हमले के विषय में कुछ बातें जानेंगे। इसके अलावा इतिहास में इस तरह की जो घटनाएं हुई हैं उन पर बात करेंगे और फिर भेड़िए के बारे में, वॉल्फ के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे और अंत में आपके लिए एक सवाल भी है। इसके अलावा ये जो पूरा हमारा टॉपिक है जीएस पेपर थ्री से आपका जुड़ा हुआ है और आप इसको जीव विज्ञान और पर्यावरण यानी कि environment and bio environment and biodiversity के सेगमेंट से जोड़ करके देख सकते हैं। चलिए इसी नोट के साथ करते हैं शुरुआत और सबसे पहले एक बार जो है अपनी खबर पर नजर डाल ली जाए। तो खबर यही है कि Uttar Pradesh में पिछले दो महीने में, Uttar Pradesh के बहराइच जिले में पिछले दो महीने में भेड़िए के हमले की वजह से नौ लोगों को अपनी जान गंवानी पड़ी है, जिसमें से आठ बच्चे थे और एक महिला थी जिनकी जो है यहाँ पर इस भेड़िए के आतंक की वजह से जान गई है। इस पूरे हमले की वजह से, इन तमाम घटनाओं की वजह से स्थानीय लोगों में आपको दहशत का माहौल दिखाई देगा और ये दहशत इतनी ज्यादा है कि स्थानीय लोगों को खुद जो है अपने क्षेत्र में गश्त लगानी पड़ रही है और पटाखे फोड़ने जैसे इंस्ट्रूमेंट्स का यहाँ पर इस्तेमाल होता हुआ नजर आ जाएगा। इसके अलावा Uttar Pradesh की सरकार की ओर से Operation Bhediya भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है। तो ये ओवरऑल हमने खबर की बात की, खबर क्या है। अब एक बार यहाँ पर Operation Bhediya के विषय में भी कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लिए जाएं। तो इस ऑपरेशन की शुरुआत Uttar Pradesh के एडमिनिस्ट्रेशन की ओर से जो बहराइच जिले में भेड़ियों का आतंक है उसको कम करने के लिए और भेड़ियों को पकड़ने के लिए इस पूरे ऑपरेशन को लॉन्च किया गया है। अब तक अगर आप देखें तो टोटल छह भेड़िए आपके सामने मौजूद थे जो कि इस तरह का हमला कर रहे थे। इसमें से चार भेड़ियों को पकड़ लिया गया है और दो भेड़िए अभी भी फरार हैं, दो भेड़िए अभी भी प्रशासन के कब्जे में नहीं आए हैं। इसके अलावा इस पूरे ऑपरेशन में Uttar Pradesh की सरकार जो है वो ड्रोन मैपिंग और थर्मल ड्रोन जैसी टेक्निक्स का भी इस्तेमाल कर रही है। तो हाईटेक तरीके से भेड़ियों को पकड़ने की कोशिश यहाँ पर की जा रही है ताकि स्थानीय लोगों को सुरक्षित किया जा सके। इसके अलावा जो निवासी हैं उनको कुछ उपाय भी दिए गए हैं, कुछ सुझाव दिए गए हैं, कुछ रिकमेंडेशंस दी गई हैं। जैसे कि बाहर ना सोने को लेकर के कहा गया है कि बाहर सोने से मना किया गया है, बच्चों को बाहर जाने से रोकने के लिए कहा गया है। इसके अलावा दरवाजे बंद करने को कहा गया है, जब भी आप बाहर निकलते हैं तो झुंड में निकलने को कहा गया, ग्रुप में निकलने को कहा गया है। तो ये कुछ सुझाव जो है स्थानीय लोगों को दिए गए हैं। इसके अलावा जो आशा कार्यकर्ताएं हैं उनका इस्तेमाल बेसिकली आपका सुरक्षा उपायों को लेकर के जागरूकता के कॉन्टेक्स्ट में किया जा रहा है, लोगों के बीच में अवेयरनेस फैलाने को लेकर के किया जा रहा है। तो अब यहां से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए है कि ग्रामीण लेवल पर अगर आपको कोई समस्या आती है तो वहां पर आप आशा कार्यकर्ताओं को कैसे इस्तेमाल करते हैं, वो एक इंपॉर्टेंट यहां पर उपाय हो सकता है। तो इसको आप जो है किसी दूसरी इमरजेंसी सिचुएशन में भी लिख सकते हैं, जहां पर आप अपने वे फॉरवर्ड, जब आप मेंस का आंसर लिखते हैं तो वहां पर वे फॉरवर्ड में आप ये लिख सकते हैं कि ग्रामीण लेवल पर ये जो फला चुनौती है इससे निपटने के लिए आशा कार्यकर्ताओं और जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताएं हैं उनका इस्तेमाल किया जा सकता है, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट रिसोर्स जो है हमारे पास ग्रामीण लेवल पर मौजूद है। इसके अलावा राज्य सरकार की ओर से जो मृतक हैं उनके परिवारों को पाँच लाख रुपए देने का भी वादा किया गया, पाँच लाख रुपए भी प्रदान किए गए हैं। तो ये ऑपरेशन भेड़िए के बारे में हमने ओवरऑल बात की। अब भेड़िए के हमले के बारे में अगर आप बात करें, हमले से जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर देखें तो भेड़ियों के बारे में ये कहा जाता है कि वो इंसानों पर इतनी जल्दी हमला नहीं करते हैं, तो इंसानों से बचने की कोशिश करते हैं और हमला बहुत जल्दी वो नहीं करते हैं। लेकिन कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि पिछले कुछ समय में जो बदलाव आए हैं उन बदलावों को देखते हुए कहा जा सकता है कि भविष्य में इस तरह की घटनाएं और हो सकती हैं। कौन-कौन से बदलाव हैं? तो उनका जो नेचुरल हैबिटेट है, जो आवास है, उसमें कमी आई है क्योंकि जंगलों को काट दिया गया है, शिकार की कमी आई है, इसके अलावा वन्यजीव क्षेत्र पर मानवों का अतिक्रमण हो गया है, ह्यूमन एनक्रोचमेंट आपको देखने को मिला है, जिसकी वजह से भेड़िए जो हैं वो इंसानों पर अटैक करने के लिए एनकरेज हुए हैं। ये कई एक्सपर्ट्स जो है बता रहे हैं। कुछ विशिष्ट कारण भी यहाँ पर दिए जाते हैं, जैसे किन कारणों की वजह से अक्सर आपको भेड़िए के अटैक देखने को मिलते हैं। तो एक आकस्मिक कारण हो सकता है कि कोई जो है भेड़िए का झुंड जा रहा है और कोई व्यक्ति उसके सामने आ जाता है, तो भेड़िए का झुंड जाहिर तौर पर उस व्यक्ति पर हमला करेगा। तो एक तो आकस्मिक कारण हो सकता है। दूसरा कारण है आवास विस्थापन, यानी कि कई बार क्या होता है कि या तो नेचुरल कारण की वजह से या फिर ह्यूमन मेड रीजंस की वजह से जो भेड़ियों का आवास है, जो जंगल है, वो जंगल खत्म हो जाता है। कई बार बारिश की वजह से वो जो है पूरा क्षेत्र डूब जाता है, बाढ़ की वजह से डूब जाता है, जिसकी वजह से जो भेड़िए हैं वो जंगल वाले क्षेत्र से निकल करके इंसानों के इलाके में आ जाते हैं और यहाँ पर आपको ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट की सिचुएशन देखने को मिलती है। एक ये रीजन हो गया। एक कई एक्सपर्ट्स जो हैं वो रिवेंज थ्योरी की भी बात करते हैं। इस थ्योरी में कहा जाता है कि जो भेड़िए हैं वो अक्सर इंसानों पर रिवेंज की वजह से हमला करते हैं, बदला लेने की भावना से हमला करते हैं। अगर इंसान जो है वो भेड़िए के क्षेत्र पर जो है कब्जा करेंगे, कई बार ये होता है कि भेड़िए के बच्चों को भी नुकसान पहुंचाया जाता है, तो इस वजह से भी कई बार जो है भेड़िए अपने क्षेत्र से निकल करके इंसानों के क्षेत्र में आते हैं और वहां पर इस तरह के इवेंट हमको देखने को मिल जाते हैं। तो ये कुछ रीजंस हुए जिन रीजंस पर एक्सपर्ट्स बात करते हैं। तो हमने हमले के रीजंस पर बात करी। अब इस तरह के हमले के हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट की अगर आप बात करें तो ऐसे ऐतिहासिक तौर पर आपको इस तरह की जो घटनाएं हैं वो बहुत सारी जगह पर देखने को मिली हैं। खासतौर पर उत्तर भारत में आपको खासतौर पर इस तरह की घटनाएं देखने को मिलेंगी।
Uttar Pradesh में आपको मिली हैं, मध्य प्रदेश में मिली हैं, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। तो भारत का जो उत्तरी इलाका है वहां पर आपको खासतौर पर भेड़िए के अटैक की घटनाएं देखने को मिलती रहती हैं। कुछ नोटेबल इवेंट्स की अगर आप बात करें, कुछ बड़े इवेंट्स की अगर आप बात करें, तो सबसे बड़ा इवेंट जो आया था सबसे पहले वो 1985 और 1986 में मध्य प्रदेश में देखने को मिला था, जहां पर भेड़िए के अटैक की वजह से 17 बच्चों की मौत हो गई थी। फिर आपका एक अटैक बिहार में होता है 1993 से 1995 के बीच में, जहां पर भेड़ियों के झुंड ने 60 बच्चों को मार दिया था। इसके अलावा सबसे बड़ा जो अटैक हुआ था वो आपका Uttar Pradesh में हुआ था 1996 में। Uttar Pradesh के पूर्वी इलाके में 70 बच्चों की मौत, सॉरी 76 बच्चों की मौत जो है वो भेड़िए के अटैक की वजह से हो गई थी। एक अटैक आपको 2003 में यूपी के बलरामपुर में देखने को मिला था, जहां पर बेसिकली इस अटैक की वजह से 10 बच्चों को अपनी जान गंवानी पड़ी थी। तो ये कुछ नोटेबल इवेंट्स हुए जो कि हमें अभी तक देखने को मिले हैं। अब भेड़ियों के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स अगर आप डिस्कस करें तो भेड़िए जिनको इंडियन वॉल्फ भी कहा जाता है, इनका जो आईयूसीएन स्टेटस है वो है आपका least concerned category, least concern category में आते हैं। इनकी जो संख्या है वो बेसिकली आपका भारत में 2 से 3 हज़ार के आसपास है। अगर इनके बिहेवियर की बात करें तो सोशल एनिमल होते हैं। सोशल एनिमल होने का मतलब ये है कि हमेशा आपको ग्रुप में दिखाई देंगे। इनका जो ग्रुप होता है उसमें आपको 6 से 8 भेड़िए तकरीबन दिख जाएंगे, जिनकी जो रेंज रहती है वो तकरीबन आपका 200 स्क्वायर किलोमीटर के आसपास जो है आपको नजर आ जाएगी। इसके अलावा अगर हंटिंग की बात करें तो कंपैरेटिवली अपने से ज़्यादा बड़े जो जानवर होते हैं उन पर भी अटैक करते हैं, बहुत तेज़ी से भागने में सक्षम होते हैं। अगर बात करें खाने की तो वही हमने देखा, एनिमल्स को खाते हैं, livestock of major parts of their diet where there is little natural prey. इसके अलावा अगर आप देखें इनकी लाइफ स्पैन तो 5 से 13 सालों की इनकी लाइफ स्पैन होती है और इनका वेट जो है वो 17 से 25 केजी के आसपास होता है। अगर इनके बायो इनकी ज्योग्राफिकल रेंज की बात करें तो ये भारत में आपको खासतौर पर भारत का जो सदर्न इलाका है और भारत का जो नॉर्दर्न इलाका है और सेंट्रल इलाका है वहां पर मिल जाएंगे। राज्य अगर आप देखें तो बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, Uttar Pradesh, महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, ओडिशा और वेस्ट बंगाल, ये जो तमाम राज्य हैं यहाँ पर आपको जो है ये भेड़िए देखने को मिलते हैं। तो कहाँ नहीं मिलते हैं वो आप याद रख सकते हैं। तो ऊपर अगर आप जाएंगे थोड़ा सा जम्मू कश्मीर में, लद्दाख में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड में, इन इलाकों में आपको भेड़िए नहीं मिलते हैं। फिर आप नॉर्थ ईस्ट की तरफ जाएंगे तो पूरे नॉर्थ ईस्ट में आपको भेड़िए नहीं मिलते हैं। भेड़ियों की जो शुरुआत होती है वो वेस्ट बंगाल से होती है। इसके अलावा अगर आप साउथ की तरफ जाएंगे तो साउथ में आपको केरल में भेड़िए नहीं मिलते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हुए भेड़ियों के बारे में। अब अंत में आपके लिए एक सवाल यहाँ पर मौजूद है, जिस सवाल का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है कि भारतीय भेड़िए की वर्तमान आईयूसीएन रेड लिस्ट स्थिति क्या है। हमारे ऑप्शन है option A vulnerable, option B endangered, option C critically endangered और ऑप्शन डी लीस्ट कंसर्न। तो इसका सही जवाब क्या होगा वो जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो में हमने जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पर बात की है वो पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, ध्यान रखिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।